हेलो दोस्तों, मैं अग्रसेन आर्या और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ARYA COACHING। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की फिजिक्स और मैथ बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही यूनिक तरीके से। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं इंटरमीडिएट की मैथ की क्लास और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं RelationAndFunction की जो मिक्स miscllaneous exercise है उसके कुछ क्वेश्चंस अभी रिमेनिंग हैं। हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस पिछले वाले वीडियो में देखे थे, लेकिन जो भी बचे क्वेश्चंस हैं वो हम लोग आज के क्लास में देखने वाले हैं। ठीक है, तो मैं कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल सके। देखिए, मैं एक बात आपको कंफर्म करना चाहता हूँ कि यहाँ पर आप बहुत ही सरल तरीके से, बहुत ही यूनिक तरीके से मैथ सीखते हैं और फिजिक्स भी सीखते हैं। इसलिए आप अगर इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स हैं तो आपको ये चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है सब्सक्राइब करने के लिए। ठीक है, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए। ठीक है, तो चलो हमारे साथ रहिए थोड़ी देर और देखते हैं क्वेश्चंस जो भी हमारे छूटे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर वन टू सिक्स हम लोग पिछले वाले वीडियो में पढ़ चुके थे। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर जो सेवन है एक्सरसाइज का दिया गया है, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, दो फलनों f n to n, okay, दिया गया है एफ एन टू एन एक फलन दिया गया है natural number to natural number. आगे दिया है जी एन टू एन एक दूसरा फलन है, दो फलन की बात की गई है, ये भी है एन टू एन मतलब natural number to natural number. बताया गया कि उदाहरण देना है और कैसे उदाहरण देना है, कंडीशन आगे दी गई है जो इस प्रकार हो कि गॉफ जो होना चाहिए आच्छादक होना चाहिए, किंतु एफ आच्छादक नहीं होना चाहिए। क्या बताया गया है कंडीशन में, गॉफ जो है वह कैसा होना चाहिए, आच्छादक होना चाहिए। ओके, गॉफ आच्छादक होना चाहिए और एफ जो है वह आच्छादक नहीं होना चाहिए, आच्छादक नहीं होना चाहिए। ओके, ये कंडीशंस दी गई हैं और इस एनसीईआरटी बुक में हमारा जो हिंट भी नीचे दिया गया है उसी हम हिंट को लेकर के हम लोग सॉल्व करते हैं। ठीक है, हम मान के चलते हैं जो एफ एक्स है दिया गया है हिंट में f x is equal to x plus one, x plus one या एक्स प्लस टू या एक्स प्लस थ्री कुछ भी आप ले सकते हो, क्योंकि हमें एफ को क्या करना है, आच्छादक नहीं करना है। आच्छादक क्यों नहीं होगा एफ एक्स प्लस वन लेने से, हम यहां पर समझ लेते हैं। इसलिए क्योंकि एफ यहां पर natural number to natural number है, नेचुरल नंबर में one two three four five dot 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 one two three four five dot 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 बहुत सारे नंबर्स होंगे। ठीक है, तो यहां पर अगर हम देखें, यहां पर क्या कर देंगे, एफ अगर हम X वन लेंगे तो x जब वन ले जाएगा वन वन टू हो जाएगा, वन वन टू हो जाएगा। X को अगर हम टू लेंगे तो क्या हो जाएगा, टू और वन थ्री हो जाएगा। फिर x को थ्री लेंगे तो थ्री वन फोर हो जाएगा। इस तरह से फोर फाइव से मिलेगा, फाइव सिक्स से मिलेगा। इस तरह से हम देख रहे हैं, लेकिन ये वन जो है हमारा एक यहाँ पर छूट जाता है, और अगर कोई भी अवयव इसको डोमेन में छूट जाता है तो इसका मतलब है फिर वह आच्छादक नहीं रह जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब है यह आच्छादक नहीं है। अगर हम यहाँ पर टू भी कर देते तो वन और टू दो चीजें छूट जाती, थ्री से मिलते, ठीक है। तो हम देख रहे हैं x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, कोई भी वैल्यू ले सकते हो, वह आच्छादक नहीं होगा, ठीक है। चलो हमने यहाँ पर x plus one ले लिया है, अतः यह आच्छादक नहीं है, ठीक है, ये हमें क्लियर है। और आगे देखते हैं, आगे हम क्या करेंगे, हमें गॉफ को आच्छादक करना है, एक ऐसा एग्जाम्पल देना है जो गॉफ आच्छादक होना चाहिए। इसमें हमने दिखा दिया है कि यह आच्छादक नहीं है क्योंकि कोडोमेन के सभी अवयव डोमेन में उपस्थित नहीं है, ठीक है। ये है कोडोमेन, डोमेन, चलो ये कोडोमेन है हमारा और ये क्या है, डोमेन है, ओके। सो हम लिख देंगे कि एफ एक्स में कोडोमेन के सभी अवयव डोमेन में उपस्थित नहीं है या फिर कोडोमेन के सभी अवयव डोमेन से संबंधित नहीं हो पाते हैं, अतः यह क्या है, एफ एक्स आच्छादक नहीं है, एफ एक्स आच्छादक नहीं है, आच्छादक नहीं है। ये हमको दिखाना भी था, हमने दिखा दिया, ठीक है, ऐसे दिखा देंगे। इसके बाद में हमें अभी एक जी अवयव लेना है और जी कैसा लेना है, वह आच्छादक होना चाहिए। अब जी अगर आच्छादक होना चाहिए तो हम क्या लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। हम एक काम करते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर जो हिंट दिया गया है उसी का इस्तेमाल कर लेते हैं। हमने यहाँ पर x माइनस वन यदि दिया गया है x is greater than one और वन होगा यदि x is equal one, ये दिया गया है। यहाँ पर आच्छादक ये कैसे है आपको कैसे पता हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा भाई। अगर हम बात करते हैं इस तरह से, इसी की बात कर लेते हैं, one two three four five six dot dot dot, one two three four five six dot dot dot, ये एन टू एन ये भी है, तो natural number to natural number ये भी रहेगा। अब हम अगर x को वन रखें, ध्यान से देखिए, x को यदि x का मान वन होगा तो आंसर क्या होना चाहिए, तो यदि x एक है तो उसका आंसर क्या है, एक ही है, तो एक का एक के साथ हो जाएगा। यदि x दो है, यदि x दो है मतलब एक से बड़ा है, और एक से बड़ा होगा तो ये लेना है। x अगर दो होगा तो दो माइनस एक क्या हो जाएगा, दो माइनस एक एक हो जाएगा, सिंपल सी बात है। दो माइनस एक क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। फिर तीन होगा तो थ्री माइनस एक टू हो जाएगा, फोर माइनस वन थ्री हो जाएगा। इस तरह से फाइव माइनस फोर, ये देख रहे हैं कि सारे अवयव इसके मिल रहे हैं। अब आप लोग कोई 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 स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर लास्ट में नीचे कहीं ना कहीं एक छूट जाएगा जाके, बच्चा ऐसा नहीं होने वाला है। यहाँ पर हमें लिमिट नहीं पता है कहाँ तक है, ये अनंत तक होते हैं, इसलिए हम इनको नीचे वाले को वैल्यू हम नहीं बता सकते कि कहीं ना कहीं छूटेंगे। लेकिन यहां पर देखिए, यहां पर हम नीचे नहीं बता सकते, ठीक है, पांच का छह, छह का के दो, इधर इससे बाद में किससे मिलेगा जाके, तो इसको हम नीचे नहीं देख सकते क्योंकि आगे वो अनंत तक होता है, हम उसको नहीं डिफाइन करते। लेकिन हाँ, यहाँ पर कंफर्म था कि ये वन हमारा छूट गया है, लेकिन यहाँ पर कोई छूटने वाला नहीं है। छह जो है वो पांच से मिल जाएगा, इस तरह से मिलते हुए चले जाएंगे, इसमें कोई भी अवयव छूटेगा नहीं। अर्थात यह तो आच्छादक है, लेकिन यह आच्छादक नहीं था, ठीक है। इतना तो हमें पता चल गया है। चलो हमें सिद्ध क्या करना है कि गॉफ भी आच्छादक है। हम गॉफ निकालते हैं और इसको हमें आच्छादक सिद्ध करना है, ठीक है। तो चलो दिखाते हैं गॉफ आच्छादक है। तो गॉफ का मतलब होता है जी ऑफ एफ एक्स, ओके। हम इसे लिख सकते हैं जी ऑफ एफ एक्स, ओके। तो हमने यहां पर लिख दिया, ध्यान से देखिए, जी ऑफ एफ एक्स का वैल्यू क्या है, तो बच्चा एफ एक्स का वैल्यू है एक्स प्लस वन, तो यहां पर हमने लिख दिया एक्स प्लस वन, ओके। अब देखिए जी एफ एक्स प्लस वन दिया है, ठीक है। जी एक्स, जी एक्स का वैल्यू क्या था, तो जी एक्स का वैल्यू एक्स माइनस वन यदि x is greater than one और वन यदि एक्स इज वन। अब हमें यहां पर जी एक्स निकालना है, तो जी एक्स को तो यही है ना, इसी को तो हम कहते हैं जी एक्स, सॉरी ये जी केवल लिख दिया था, जी एक्स, ओके। ये जी एक्स था हमारा, तो जी एक्स क्या हो जाएगा, यहां पर निकालते हैं जरा। तो जी एक्स इस तरह से है, लेकिन हम देख रहे हैं यहां पर जी एक्स नहीं है, एक्स प्लस वन है, मतलब जहां पर एक्स है उस एक्स की जगह पर एक्स प्लस वन लिखना है हमें। तो लिखिए भाई, एक्स, एक्स की जगह पर एक्स प्लस वन लिखा और माइनस का वन, और यदि x is greater than one और वन यदि x is equal one, ठीक है। तो यहां से ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा। हम देख रहे हैं कि जी ऑफ एफ एक्स जो है, जिसे हम गॉफ कहते हैं, वो क्या निकल के आएगा, x यदि x is greater than one और वन यदि x is greater equal one, ठीक है। तो आप देख रहे हैं क्या यह आच्छादक है, तो डेफिनेटली यह आच्छादक होगा। क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर कंडीशंस देख लीजिए आप, ठीक है, one two three four five, one two three four five, भाई गॉफ भी होगा जो एन टू एन ही होगा, क्योंकि N to N N to N ही था तो एन टू एन ही है, ठीक है, तो एन टू एन रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जब हम x को वन लेते हैं तो x को वन लेंगे तो ये तो वन ही साथ कनेक्ट हो जाएगा। x को जब टू लेंगे तो हमें मालूम है x अगर दो से बड़ा है तो जो x जो रहेगा वो x का ही आंसर आने वाला है। x को दो लिया तो दो ही आ जाएगा। अब दो प्लस वन तो है नहीं, या दो माइनस वन तो है नहीं, तो दो माइनस वन एक हो जाएगा। तीन लेंगे तो तीन ही आ जाएगा, चार लेंगे तो चार, पांच लेंगे तो पांच, ठीक है। x जो गॉफ एफ एक्स है वो x ही है, ठीक है। अगर तीन लेंगे तो तीन, चार लेंगे तो चार, पांच लेंगे तो पांच। x माइनस वन होता तो तीन लेते तो तीन माइनस एक दो हो जाता, यहां पर ऐसा नहीं है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं लेकिन सारे के सारे अवयव हमें मिलते हुए दिख रहे हैं, एक एक से मिल गया, दो दो से, तीन तीन से, चार चार से, पांच पांच से, ऐसे कंटिन्यूसली सभी मिल जाएंगे। अतः यह भी आच्छादक है, ठीक है। तो यहां पर लिख देंगे अतः अतः गॉफ आच्छादक है। और इसके जो एग्जाम्पल पूछे गए थे यही हमारे दोनों एग्जाम्पल रहेंगे, ठीक है। कुछ भी दे सकते हैं अपने मन से, x प्लस टू भी कर सकते हैं, एक्स माइनस थ्री भी कर सकते, एक्स प्लस फोर भी कर सकते थे, कुछ भी कर सकते थे। हमें उदाहरण देने थे, हमने दे दिए हैं, और जो कंडीशंस दिखाई दिखानी थी वो भी हमने उसमें दिखा दिए हैं, ठीक है। तो हमें इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। चलो हम देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्योंकि आगे जो भी क्वेश्चन हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग हैं, समझने वाले हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अगर आप लोग ध्यान से नहीं देख रहे होंगे तो आप लोग समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो मैं इसीलिए कहता हूं कि जिस समय आप पढ़ा करें, जिस समय आप हमसे पढ़ें, किसी से भी पढ़ें, कहीं भी पढ़ें, पढ़ते समय आपका दिमाग बस हमारे वर्डों पर होना चाहिए, ठीक है। मैं क्या बोल रहा हूं और मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, थोड़ी देर के लिए आप भूल जाया करो कि इधर उधर आपके सामने कोई बैठा है, आपके पास कोई बैठा है, आपके आसपास कोई बातें हो रही हैं, सब भूल जाइए। बस पढ़ने पर थोड़ी देर, जितनी देर पढ़ें बस उतनी देर, ठीक है। चलो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट इसका। ओके, क्वेश्चन नंबर एट जो दिया गया है, एक अतिरिक्त समुच्चय एक्स दिया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन सुनिएगा ध्यान से, ठीक है। एक अतिरिक्त समुच्चय x दिया हुआ है px, जो कि x के समस्त उपसमुच्चयों का समुच्चय है, पर विचार कीजिए। निम्नलिखित तरह से px में एक संबंध r परिभाषित कीजिए। अब दिया गया है px में उपसमुच्चयों a, बी के लिए a relation b यदि और केवल यदि a उपसमुच्चय है b का, क्या आर पी एक्स में एक तुल्यता संबंध है? अपने उत्तर का औचित्य भी लिखिए। अब ध्यान से देखिएगा, इतना बवाल लिख दिया है इसमें और बच्चे पढ़ते ही कंफ्यूज हो जाते हैं, आखिर इसमें करना क्या है। मैं समझाता हूं आपको क्या करना है, ठीक है। यहां पर हमें सिद्ध क्या करना है, केवल हमें यह पता करना है कि क्या जो आर है वो पी एक्स में एक तुल्यता संबंध है या नहीं है। आर जो है वह तुल्यता संबंध है या नहीं है, आगे हम लोग अभी एग्जाम्पल से भी हम लोग समझेंगे। पहले हम शॉर्टकट में बता देते हैं कि आखिर आपको कैसे करना है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है, जो रिलेशन दिया गया है, बताया पीएक्स में उपसमुच्चय ए बी के लिए ए रिलेशन बी यदि और केवल यदि ए, जो ए रिलेशन बी, ए और बी का जो रिलेशन दिया है, कैसे दिया है, ए उपसमुच्चय है बी का, ए केवल और केवल उपसमुच्चय है बी का, ठीक है। बी उपसमुच्चय ए का नहीं बताया गया, ए है वो बी का उपसमुच्चय है, ठीक है, ये बताया गया है। अब बताना है यह तुल्यता संबंध है या नहीं है, ये हमको पता करना है। अच्छा, तुल्यता संबंध और तुल्यता संबंध कब होता है भाई? तुल्यता संबंध तभी होता है जब वह स्वतुल्य होता है, सममित होता है और संक्रामक होता है, मतलब रिफ्लेक्सिव होता है, सिमेट्रिक होता है और ट्रांजिटिव होता है। तीनों कंडीशंस जब फॉलो होती हैं तब हम कहते हैं यह तुल्यता संबंध है, ठीक है। स्वतुल्य, सममित, संक्रामक तीनों हमें देखने हैं। अगर तीनों में से कोई भी फेल हो जाती है तो हम कहते हैं कि वह सममित, सॉरी तुल्यता नहीं है, ठीक है। अब ये तो मैंने पहले ही बताया था जब शुरुआत में आया था कि तो हम स्वतुल्य कैसे चेक करते हैं, सममित कैसे चेक करते हैं और संक्रामक कैसे चेक करते हैं, ठीक है। ये तो मैंने पहले ही बताया हुआ है। अगर आप में से किसी ने भी पहली एक्सरसाइज नहीं देखी है या फिर पहली दूसरी एक्सरसाइज नहीं देखी है तो प्लीज जाकर के पहले वो देखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा कैसे हम पता करते हैं स्वतुल्य, सममित और संक्रामक। उसके बाद में आप इसे समझेंगे तो बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो हम फिर भी आप लोगों को बता देते हैं, स्वतुल्य तभी होता है, स्वतुल्य समुच्चय तभी होता है जब किसी भी रिलेशन के भीतर ए कॉमा ए जैसे अवयव मिल रहे हो, रिलेशन में ए कॉमा ए मिल रहा हो, मतलब दो कामा दो, तीन कामा तीन, एक कामा एक, चार कामा चार, ऐसे अगर मिल रहे हैं तो इसका मतलब है वह स्वतुल्य कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद में अगर हम बात करें सममित की, तो सममित क्या होता है, यदि हम रिलेशन में ए कॉमा बी देखें और अगर ए कॉमा बी रिलेशन में हो और साथ में ही बी कॉमा ए भी रिलेशन में हो तो हम कहते हैं वह सममित होता है। यह स्वतुल्य के लिए है, स्वतुल्य की कंडीशन ये है ए कॉमा ए रिलेशन में होना चाहिए। और सममित के लिए क्या होता है, सममित के लिए ए कामा बी अगर रिलेशन में है, ठीक है, तो बी कामा ए भी रिलेशन में होना चाहिए। अच्छा, संक्रामक के लिए क्या होता है, संक्रामक के लिए ये होता है यदि ए कामा बी रिलेशन में है, ठीक है, और बी कामा सी रिलेशन में है तो A comma C, A comma C भी रिलेशन में होना चाहिए, तभी वह कहा जाता है कि यह संक्रामक है। और अगर ये तीनों कंडीशन हमारी फॉलो हो जाती हैं तो हम कहते हैं यह जो संबंध होगा, जो हमारा रिलेशन होगा, कैसा होगा, तुल्यता संबंध कहा जाता है, ठीक है। तो इसको हम याद रखते हुए हम लोग अपना काम करते हैं। बताया गया है ए जो है वो बी का उपसमुच्चय है। अब देखिएगा, अब हमारा ये ध्यान से देखेंगे कि कोई भी उपसमुच्चय किसे कहते हैं। जैसे अगर हम कहें वन टू थ्री, ये एक समुच्चय है और इसका कोई भी यहां पर लिख दें वन, वन जो है वो इसका उपसमुच्चय है कि नहीं है। जैसे हमने ये ले दिया, ए है ये हमारा और बी है ये हमारा, या फिर हम यहाँ पर इसको ए कर देते हैं, ये बी हमने कर दिया, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, ये समुच्चय ए है, ये समुच्चय बी है। हम देखते हैं यदि किसी समुच्चय के सभी अवयव किसी दूसरे समुच्चय में मिलते हैं तो हम कहते हैं वह समुच्चय दूसरे समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। जैसे हमने देखा बी में अवयव क्या है, एक। अब एक देख रहे हैं बी में मिल रहा है, तो एक अगर बी में मिल रहा है, सॉरी ए वाले में मिल रहा है, तो इसका मतलब है जो बी है वो ए का उपसमुच्चय है। बी जो है वो उपसमुच्चय है किसका, ए का, क्योंकि बी के सारे अवयव ए पर ए में मिल रहे हैं, ठीक है। अगर हम यहाँ पर बी में वन टू भी कर दें तो एक दो दोनों के दोनों इसमें मिल रहे हैं, इसका मतलब क्या हो जाएगा, बी जो है वो ए का उपसमुच्चय होगा। अब हम यहीं पर ऐसे कहें कि यदि ए भी उप बी का उपसमुच्चय होगा क्या, ए भी बी का उपसमुच्चय होगा, ए, ए के सारे अवयव, ए के सारे अवयव बी में मिल जाएंगे क्या, तो ए के सारे अवयव बी में नहीं मिलने वाले, एक दो मिल गया, तीन नहीं मिलेगा, इसका मतलब ए जो है वो बी का उपसमुच्चय नहीं है। अगर बी ए का उपसमुच्चय है तो ये जरूरी नहीं है कि ए भी बी का उपसमुच्चय हो, ठीक है। तो ये हमें ध्यान में रखना है कि उपसमुच्चय क्या होता है, मैंने समझा दिया। चलो हमें क्या करना था, तुल्यता चेक करना है। हम जब तुल्यता चेक करेंगे तो ध्यान से देखिएगा कैसे हम तुल्यता को चेक करते हैं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, हमें क्या करना है, ए रिलेशन ए उपसमुच्चय है बी का। हम सबसे पहले स्वतुल्य चेक करते हैं, ठीक है। स्वतुल्य के लिए क्या होता है भाई, स्वतुल्य के लिए हमें पता है, स्वतुल्य, स्वतुल्य के लिए खुद का खुद के साथ रिलेशन ही स्वतुल्य कहलाता है। अगर ए, ए का उपसमुच्चय होगा क्या, बी, बी का उपसमुच्चय होगा क्या, होगा कि नहीं होगा? ए ए का उपसमुच्चय होगा, बी बी का उपसमुच्चय होगा, होगा कि नहीं होगा? तो डेफिनेटली होगा, क्योंकि खुद का खुद के साथ संबंध तो होता ही है, मतलब खुद कोई समुच्चय खुद के उपसमुच्चय भी होता है। जैसे टू थ्री ये है ए, ठीक है, और ए ही ये है हमारा टू थ्री। तो अब देखेंगे क्या ए जो है ए का उपसमुच्चय है, ए ए का उपसमुच्चय है, ए के सारे अवयव ए में मिल जाएंगे, तो ए के सारे अवयव ए में तो मिल ही जाएंगे। तो हम कहते हैं कि कोई भी समुच्चय खुद का उपसमुच्चय तो होता ही है, अर्थात हम कह सकते हैं ए कॉमा ए जैसा जो कंडीशन है वो इसमें बिलोंग कर जाएगी इस रिलेशन से, ए कॉमा ए जैसी रिलेशन कंडीशन हमारी बी से बिलोंग कर जाएगी। तो अतः हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ए उपसमुच्चय है ए का, या फिर बी उपसमुच्चय है बी का, सी उपसमुच्चय होगा सी का, जैसे भी होंगे उप खुद का तो उपसमुच्चय होता ही है, अतः यह स्वतुल्य होगा, अतः यह स्वतुल्य है, ठीक है, यह स्वतुल्य है। चलो यह स्वतुल्य तो हो गया है, अब देखते हैं क्या सममित है। सममित, सममित के लिए मैंने अभी क्या बताया था, अगर ए कॉमा बी आर से बिलोंग करता है तो बी कॉमा ए भी आर से बिलोंग करना चाहिए, मतलब ए का जो बी के साथ संबंध होता है वही बी का ए के साथ होना चाहिए, ए का जो बी के साथ संबंध है वही बी का ए के साथ होना चाहिए, ठीक है, तभी कहा जाता है सममित। अब ध्यान से देखिएगा, हमने मान लिया ए उपसमुच्चय है बी का, ए का उपसमुच्चय है बी का, ठीक है, तो अगर ये रिलेशन में उपस्थित है तो क्या ये भी होगा कि बी उपसमुच्चय होगा ए का, ये भी रिलेशन में उपस्थित होगा? नहीं होगा। अभी मैंने समझाया था, अगर ए जो है बी का उपसमुच्चय है तो बी ए का उपसमुच्चय नहीं हो सकता है, मतलब ए कॉमा बी तो रिलेशन में उपस्थित होगा लेकिन बी कॉमा ए रिलेशन में नहीं होगा, अतः यह सममित नहीं है। स्वतुल्य तो है लेकिन सममित नहीं है, और जब सममित नहीं है तो आगे हम चेक ही नहीं करेंगे क्योंकि तुल्यता यहीं से कैंसिल हो जाता है। तुल्यता के लिए तीनों कंडीशन फॉलो होनी चाहिए थी, जब सममित है नहीं तो हम यहीं पर इसको छोड़ देते हैं, अतः यह तुल्यता संबंध नहीं है, अतः यह तुल्यता संबंध नहीं है, ये हम लिख देंगे, लिख देंगे अतः, अतः ए जो हमारा रिलेशन दिया गया है relation R, relation R P X के लिए एक तुल्यता संबंध नहीं है, इसको लिख देते हैं। अच्छा, इसको हम एक एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आने वाला है, ठीक है। मैंने ये समझा दिया है, मेरे ख्याल से आपको समझ में तो आ ही गया होगा। इसमें जो ऊपर बहुत कुछ लिखा हुआ है ना, वो सोच रहे होंगे आपने इसका मतलब क्या है, मैं आपको उसका सबका मतलब भी समझा देता हूँ। एक अतिरिक्त समुच्चय एक्स दिया हुआ है, हम मान लेते हैं एक समुच्चय दिया गया है एक्स वन टू थ्री, ओके, ये एक एक्स समुच्चय दिया गया है पीएक्स जो कि एक्स के समस्त उपसमुच्चयों का समुच्चय है। पीएक्स क्या है? एक्स के सभी उपसमुच्चयों का समुच्चय है। मतलब पीएक्स जो है वो एक्स के सभी उपसमुच्चयों, जिसे हम पावर सेट कहते हैं, ठीक है, पावर सेट है ये, मतलब एक्स के जितने भी उपसमुच्चय होंगे सबका उपसमुच्चय ये समुच्चय है। जैसे एक्स का एक उपसमुच्चय वन भी हो जाएगा, एक्स का एक उपसमुच्चय टू भी हो जाएगा, फिर थ्री भी हो जाएगा और वन टू भी हो जाएगा, हो जाएगा ना, और क्या हो जाएगा, टू थ्री भी हो जाएगा, टू थ्री भी हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, वन थ्री भी हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, वन टू थ्री भी हो जाएगा। ठीक है, तो हम देख रहे हैं सारे के सारे x के सभी उपसमुच्चय ही हैं। X के कितने उपसमुच्चय बन सकते थे? वन, एक ये उपसमुच्चय हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ये भी भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। ठीक है, ये उपसमुच्चय थे। इनको अगर हम नाम दे दें A B C D E F G, ठीक है, अब हमने ये देख लिया है। अब यहां पर क्या बताया गया है पर विचार कीजिए। आगे लिखा है, निम्नलिखित तरह से पीएक्स में एक संबंध आर परिभाषित कीजिए। एक संबंध आर यहां पर परिभाषित करना है और पीएक्स में पीएक्स का संबंध परिभाषित करना है। ठीक है, पीएक्स में पीएक्स का ही संबंध परिभाषित करना है। तो जो Relation है ए उपसमुच्चय है बी का, यहां पर बताया गया ना कि ए, ए, ए जो है ए Relation बी दिया क्या गया है, यहां पर ए उपसमुच्चय होना चाहिए बी का, ये Relation दिया गया। इसलिए यहां पर Relation में कौन कौन से आ जाएंगे तो ध्यान से देखिएगा। एक उपसमुच्चय की बात चल रही है, ठीक है, एक तो ये हो गया वन, और वन वन का उपसमुच्चय हंड्रेड परसेंट होगा, एक तो ये हो गया, ठीक है, Relation के भीतर ये अवयव आ जाएगा। एक दो का उपसमुच्चय हो जाएगा क्या? नहीं हो जाएगा, क्योंकि एक दो में मिलेगा ही नहीं, ठीक है, एक तीन में नहीं मिलेगा, एक डी वाले में मिल जाएगा। मतलब ए और डी हम ऐसे लिख दें, ए ए था, ठीक है, क्यों अवयव लिखेंगे, ठीक है, ए कॉमा ए, ए खुद का उपसमुच्चय है, ए बी का उपसमुच्चय नहीं हो सकता क्योंकि ए का अवयव बी में नहीं मिलेगा, छोड़ते हैं। सी का नहीं हो सकता, डी का हो सकता है, तो ए कॉमा डी मिलेगा, फिर ए कॉमा ई मिलेगा, okay, A comma sorry A comma E नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि ए एक है और ई में एक है नहीं, ठीक है, तो इसमें उपसमुच्चय है ही नहीं इसका, तो हम कैसे मिल सकते हैं, ठीक है। एक एफ मिल जाएगा, ठीक है, ए कॉमा एफ मिल जाएगा और ए कॉमा जी मिल जाएगा, ए कॉमा जी मिल जाएगा। इसी प्रकार आगे देखते हैं Relation में टू किसमें किसमें मिल रहा है, बी खुद का तो होगा ही, कोई दिक्कत नहीं है, बी डी का भी होगा, बी डी का भी उपसमुच्चय है, बी ई का भी उपसमुच्चय है और बी जो है जी का भी उपसमुच्चय है, ई का हो गया और जी का हो गया, ठीक है। बी जी का उपसमुच्चय है, एफ का नहीं है, ठीक है। इसी प्रकार सी किसका किसका है, तो सी जो है वो उपसमुच्चय खुद का तो होगा ही, सी कॉमा सी तो होगा ही, अब सी कॉमा ई भी होगा, सी कॉमा डी नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि हम देख रहे हैं डी में तीन है नहीं, ठीक है, सी कॉमा ई है, सी कॉमा ई है। इसी प्रकार आगे हम देख सकते हैं कि सी कॉमा ई हो गया, सी कॉमा एफ भी हो जाएगा, सी कॉमा एफ भी मिल जाएगा और सी कॉमा जी भी मिल जाएगा, सी कॉमा जी भी मिल जाएगा। आगे डी, डी किसका उपसमुच्चय हो सकता है, तो डी खुद का तो उपसमुच्चय होगा ही, ठीक है। D one two, one two और किसमें मिलेंगे, जी में मिलेंगे, तो डी जी का भी है, ठीक है। इसी प्रकार ई, ई खुद का तो होगा ही और ई जो है टू थ्री फिर जी में मिलेंगे, तो ई जी का हो जाएगा, ठीक है। आगे हम अगर एफ की बात करें तो एफ खुद का तो होगा ही और फिर एफ और जी भी हो जाएंगे, और जी खुद का तो होगा ही और जी किसी का नहीं होगा, ठीक है। तो ये रिलेशन के भीतर आ गए, क्योंकि ए उपसमुच्चय है बी का, ए उपसमुच्चय वाले जितने भी अवयव थे हमने ले लिए हैं। अब हमें दिखाना है ये जो रिलेशन आया है इस रिलेशन को हमें सिद्ध करना था, मतलब आर जो है पी एक्स में एक तुल्यता संबंध है, अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। तो आर पी एक्स में तुल्यता संबंध है, अब हमें सिद्ध करना है, ठीक है, मतलब चेक करना है क्या है या नहीं है, अपने उत्तर का औचित्य देना है। तो अब देखते हैं, देख रहे हैं कि इसमें A belongs to A, A comma A R से बिलोंग कर रहा है, बी कॉमा बी भी आर से बिलोंग कर रहा है, अतः ये क्या है, अतः स्वतुल्य है या स्वतुल्य संबंध है, अतः आर स्वतुल्य संबंध है, ठीक है। आगे हम देख रहे हैं कि A comma D, A comma D belong कर रहा है किससे, आर से। ए कॉमा डी अगर आर से बिलोंग कर रहा है तो सममित के लिए डी कॉमा ए भी आर से बिलोंग करना चाहिए। तो क्या तुम्हें कहीं पर दिख रहा है डी कॉमा ए आर में है? ए कॉमा डी है तो डी कॉमा ए कहीं पर दिख रहा है? नहीं दिखेगा, अर्थात हम कह सकते हैं यह सममित नहीं है। ए कॉमा एफ है तो एफ कॉमा ए नहीं मिलेगा, ए कॉमा जी है तो जी कॉमा ए कहीं नहीं मिलेगा। इसका मतलब है यह सममित, सममित नहीं है, आर सममित नहीं है, सममित नहीं है, स्वतुल्य है, सममित नहीं है। अतः इसका मतलब क्या हो गया, फिर यह तुल्यता संबंध नहीं है। लिखेंगे कि यह संबंध सममित संबंध नहीं है, अतः यह तुल्यता संबंध भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये हम लोगों ने चेक कर लिया बहुत ही आसानी से। हमने दो तरीके बताए, एक तो मान करके बताया इनका मतलब क्या था, ठीक है, और दूसरा मैंने पहले ही आपको समझा दिया था किस तरह से हम वैसे भी कर सकते थे, बहुत ही ईजी थी, ठीक है। चलो हम आगे देखते हैं।
आगे क्या होने वाला है, आगे हमने क्वेश्चन नंबर नौ की बात करें अगर, तो क्वेश्चन नंबर नौ क्या दिया गया है, दिया है किसी प्रदत्त अतिरिक्त समुच्चय x के लिए द्विआधारी संक्रिया। देखो दोबारा वही चीज दी गई है, मैं उसको फिर भी आपको दोबारा मैं उसी तरीके से समझाने की कोशिश करने वाला हूं, ठीक है। एग्जाम्पल से आपके बार लगाते हैं पहले से, कोई x अतिरिक्त समुच्चय दिया गया है, x अगर अतिरिक्त समुच्चय दिया है तो वही वन टू थ्री हम मान लेते हैं, ठीक है, वन टू थ्री दिया गया है। अब बताया गया द्विआधारी संक्रिया दिया गया है स्टार, ठीक है, P X cross P X, P X का पी एक्स के साथ। अब पी एक्स क्या है, पावर, पावर सेट है, ठीक है, जैसे अभी हमने बताया था पावर सेट, पावर सेट मतलब अभी आ, ये हो जाएगा वन, ओके, टू भी होगा, फिर थ्री भी होगा, फिर वन टू होगा, फिर टू थ्री होगा, फिर थ्री वन होगा और वन टू थ्री भी होगा, ओके। ये पावर सेट है, इसके सभी उपसमुच्चयों का जो उपसमुच्चय होता है वही होता है पावर सेट। तो P X cross P X product, इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट पी एक्स है, पर विचार कीजिए जो जो A star B equal A intersection B for all A comma B belongs to P X द्वारा परिभाषित है। अच्छा, ये दिमाग में ना लाया करो, इतना लिख लीजिए आप, ए स्टार बी जो बाइनरी दिया गया दिया है ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है, इतना दिया गया है। अब आगे for all A comma B belongs to P X, इस पर ध्यान आप ना दिया करो, ठीक है, इससे कोई मतलब ज्यादा नहीं होता है। जहां पी एक्स समुच्चय एक्स की घात समुच्चय है, मतलब पावर सेट है, जो एक्स है वो क्या है, पावर सेट है, मैंने यहाँ पर लिख ही दिया है। सिद्ध कीजिए कि इस संक्रिया का तत्समक अवयव एक्स है तथा संक्रिया स्टार के लिए पी एक्स के में केवल x व्युत्क्रमणीय अवयव है। हमें सिद्ध क्या करना है कि x जो है एक इसका तत्समक अवयव है, ये हमें सिद्ध करना है, ठीक है। X इसका एक तत्समक अवयव है, ये हमको सिद्ध करना है। चलो हम इसको सिद्ध करते हैं और कैसे सिद्ध होगा ये हम लोग ध्यान से देखेंगे, ठीक है। अभी हम लोग अभी बात करने वाले हैं x जो है वो इसका तत्समक अवयव है, ये हमें सिद्ध करना है। चलो हमने बताया था कि तत्समक अवयव क्या होता है, हमने ये बात बताई थी पिछले वाले वीडियो में भी बताई थी। अगर A binary E equal A आ जाए और E binary A equal भी ए आ जाए, तो ऐसी कंडीशन में हम कह सकते हैं कि यह आ, जो अवयव होते हैं क्या कहलाता है, ये जो ई होता है वह तत्समक अवयव कहलाता है। मतलब एक ऐसा अवयव जिसके साथ हम बाइनरी निकालें तो वो बाइन उसका वैल्यू, उस सेट का वैल्यू हमारा चेंज नहीं होना चाहिए। जैसे ए के साथ में ई का बाइनरी निकाला तो यहाँ पर ए ही रहा, ई के साथ में ए का वैल्यू निकाला तब भी ए ही रहा, मतलब ए का वैल्यू चेंज नहीं होने वाला, ई से कोई फर्क नहीं पड़ता है, वही अवयव क्या कहलाता है हमारा बाइन सॉरी तत्समक अवयव कहलाता है। अब देखते हैं हमें कि यहाँ पर हमें सिद्ध करना है कि जो x है वह एक तत्समक अवयव है, हमें सिद्ध करना है, ठीक है। अगर x तत्समक अवयव है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि a star x equal भी a आना चाहिए और x स्टार a इक्वल भी क्या आना चाहिए, ए आना चाहिए। मतलब अब ध्यान से देखिएगा, कोई भी अवयव ले लीजिए, ठीक है। X का मतलब है कोई भी, x का मतलब है ये और a का मतलब है इसमें से कोई भी अवयव, ठीक है। हमने कोई भी अवयव ले लिया, वन ले लिया, मान लिया, एग्जाम्पल आपको दिखाते हैं, हमने वन ले लिया तो वन ले लिया, वन स्टार एक्स, एक्स क्या है तो वन स्टार एक्स क्या है, तो एक्स तो हमारा है one comma two comma three, okay. हमें मालूम है स्टार संक्रिया का मतलब है ये इंटरसेक्शन, ठीक है, मतलब one intersection one two three, okay. अब हम इसका जो वैल्यू देखें, आंसर देखें तो आंसर क्या आने वाला है, तो ध्यान से देखिएगा आंसर क्या आएगा भाई। तो सिंपल सी बात है, हमें पता है कि इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है। इंटरसेक्शन का मतलब है कॉमन, मतलब कॉमन दोनों में जो मिलेगा वही अवयव हम इंटरसेक्शन में रखते हैं। एक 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 ही कॉमन मिला तो एक ही रखेंगे। तो हम देख रहे हैं कि जो कॉमन मिल रहा था एक था, इसका मतलब ये आंसर हमारा आ गया, और ये आंसर क्या था ए, क्योंकि ए का ही तो वैल्यू लिया था, इसका मतलब ये क्या आ गया ए, इसका मतलब है ए स्टार एक्स का वैल्यू क्या आ गया है ए। हम अगर दूसरा भी कोई ले लेते हैं, जैसे star, star X star A देखते हैं, ठीक है, एक्स क्या है वन टू थ्री और ए ले लेते हैं, ए का वैल्यू कुछ भी ले लीजिए, वही हम ले लेते हैं वन, ठीक है, तो वन ले लिया तो इसका आंसर देखते हैं क्या आएगा। तो हमें मालूम है स्टार का मतलब क्या है, इंटरसेक्शन है, तो इंटरसेक्शन, अब भाई इंटरसेक्शन में जो कॉमन होता है वही लिया जाता है, तो कॉमन ले लीजिएगा। कॉमन क्या है दोनों में, वन ही है, तो वन ले लिया। अब ये वन क्या आया है, वन जो था ए का ही तो वैल्यू था, इसका मतलब है फिर ये ए आ गया। तो मतलब ए स्टार एक्स भी ए आ रहा है और एक्स स्टार ए भी ए आ रहा है, इसका मतलब है जो एक्स है एक्स तत्समक अवयव है। अतः हम लिख देंगे कि ए स्टार एक्स इक्वल है एक्स स्टार ए इक्वल आया है ए, अतः अतः एक्स तत्समक अवयव है, ठीक है। और अगर तत्समक अवयव एक्स है तो यह व्युत्क्रमणीय भी होगा, अतः एक्स व्युत्क्रमणीय भी है, यह आगे हम लिख देंगे, ठीक है। तो ये हम लोगों ने ऐसे सिद्ध कर दिया इसको एग्जाम्पल से लेकर के, कोई दिक्कत वाली बातें नहीं है, आराम से हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। जो हमने बताया आप लोग समझते रहिए और बस आप लोग बहुत ही आसानी से सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। हम लोग तत्समक अवयव आपको अगर नहीं समझ में आया हो तो प्लीज़ पिछला वाला वीडियो देख लीजिए, मैंने विस्तार से उसमें बताया था, ठीक है, तो आप लोग वहां पर जाकर के अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन की अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन हमारे सामने क्या दिया गया है भाई, क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया है समुच्चय एक दो तीन dot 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 dot, okay, एक दो तीन dot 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 N पद इसमें दिए गए हैं, ठीक है, के स्वयं तक के समस्त समस्त आच्छादक फलनों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिएगा जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है कि समस्त आच्छादक फलन कितने होंगे, तो समस्त आच्छादक फल जितने उसके अवयव होते हैं उसी का फैक्टोरियल हो जाता है। जैसे अगर हम बता दें यहाँ पर one two three four five eight तक दे देता, केवल एट तक, ठीक है, डॉट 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 एट तक, तो इसके समस्त आच्छादक फलनों का अवयव जो होता फैक्टोरियल एट हो जाता। फैक्टोरियल एट का मतलब क्या हो जाता, आठ सात छः पाँच चार तीन दो एक। तो ये जो आंसर होता है इसका मल्टीप्लाई करके वही इसका आंसर होता है, समस्त आच्छादक फलनों की संख्या हो जाती है, ठीक है। तो समस्त आच्छादक फलनों की जब भी संख्या बात करेगा तो जितने नंबर्स होंगे उसका फैक्टोरियल कर देते हैं, कुछ भी नहीं है। यहाँ पर कितना है, एट नहीं है, यहाँ पर क्या है, एन है, तो लिख देंगे अतः समस्त आच्छादक फलनों की संख्या जो होगी वो हो जाएगी factorial N, okay, factorial N directly इसमें कर देते हैं और कुछ भी हमें इसमें नहीं करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन भी देख चुके हैं, बहुत ही आसानी से आप लोग कर लिए होंगे। चलो हम क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या दिया गया है, मान लीजिए कि एस, मान लीजिए कि एस जो है वो दिया गया एक समुच्चय ए बी सी, ओके, और आगे एक समुच्चय और दिया है टी इज इक्वल टू दिया है, टी इज इक्वल टू दिया है one two three, okay, one two three. आगे बताया गया है एस से टी तक के निम्नलिखित फलनों एफ के लिए एफ इनवर्स ज्ञात कीजिए यदि उसका अस्तित्व है, ठीक है। पहला यहाँ पर फलन दिया गया है, क्या दिया है, एफ इक्वल दिया गया है a comma three, a comma three, और आगे दिया है b comma two, b comma two, और आगे दिया है c comma one, c comma one, okay, ये दिया गया है। अब हमें क्या करना है, इसका व्युत्क्रम ज्ञात करना है यदि उसका अस्तित्व है तो, ठीक है। तो चलो देखते हैं इसका व्युत्क्रम ज्ञात करेंगे। पहले हम ऐसे नंबर्स लिख लेते हैं। एस क्या है, ये एस है और ये टी है। एस का टी से बताया गया है ना, एस से टी तक, ठीक है, एस से टी तक ज्ञात करना है। तो एस में ए बी सी है और टी में वन टू थ्री है। आप ध्यान से देखिएगा, ए ए जो है थ्री से कनेक्टेड है, सॉरी फलन में बताया ए कॉमा थ्री, ए थ्री से Relation है, बी का टू से Relation है और सी का वन से Relation है। अब देखिएगा कि यह वन वन है कि नहीं है, ये वन वन है, सब सबका अलग अलग Relation है, मतलब ये एक एक ही है, यह आच्छादक है कि नहीं है, सारे अवयव कनेक्टेड हैं, इसका मतलब आच्छादक भी है, इसका मतलब ये एक एक ही भी है, आच्छादक भी है, तो इसका अस्तित्व होगा, इसका व्युत्क्रम भी निकल जाएगा, क्योंकि व्युत्क्रम उसी का निकलता है जिस जो एक ही भी होता है और आच्छादक भी होता है। यह हम देख रहे हैं एक एक ही भी है और यह आच्छादक भी है, इसका मतलब है इसका व्युत्क्रम निकलेगा और जो व्युत्क्रम होगा एफ इनवर्स वो क्या होगा, तो बस व्युत्क्रम कर दीजिए, ए कॉमा थ्री है तो थ्री कॉमा ए कर दो, थ्री कॉमा ए, इसी प्रकार बी कॉमा टू को टू कॉमा बी और ये हो जाएगा वन कॉमा सी, ठीक है। इसका हमने व्युत्क्रम निकाल दिया है। इसका सेकंड पार्ट जो दिया गया है, सेकंड पार्ट जो दिया गया है उसमें भी एक कंडीशन दी गई है, फलन दिया गया है a comma two b comma one c comma one, okay, a comma two b comma one और सी कॉमा वन, ओके, ये दिया गया है। चलो हम इसको भी चेक कर लेते हैं।
ये है एस टू टी। अब ध्यान से देखिएगा एस में क्या है, ए बी सी है और इसमें एक दो तीन है। अब ध्यान से देखिए ए टू से कनेक्टेड है, ए टू से कनेक्टेड है, बी वन से है, बी वन से है और सी वन से है, सी वन से है। अब ध्यान से देखिएगा बी और सी दोनों वन से कनेक्टेड है, इसका मतलब यह एक एक ही नहीं है। और यहाँ पर थ्री छूट जाता है, इसका मतलब यह आच्छादक नहीं है, ना एक ही है ना आच्छादक है, और ना ही यह एक ही है ना ही आच्छादक है, इसका मतलब इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व ही नहीं होगा, अर्थात इसका व्युत्क्रम नहीं निकाला जा सकता क्योंकि इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व नहीं है। क्यों क्यों नहीं है? क्योंकि यह ना ही एक ही है और ना ही आच्छादक है। अब कह रहे होगे नहीं आप ऐसे कर दो ना फ्री में कि इसको हम टू कामा ए कर दें, पलटने में क्या जाता है, वन कामा बी कर दें और वन कामा सी कर दें, नहीं कर सकते भाई। अगर ऐसे कर देंगे तो ये हमारा फलन ही नहीं रह जाता है, क्योंकि फलन में हमें, हमने जब फलन की डिफिनेशन बताई थी तब मैंने बताया था फलन में कभी भी डोमेन जो होता है वो रिपीट नहीं होता है। यहाँ पर देखिएगा टू है, यहाँ पर वन, यहाँ पर वन, डोमेन रिपीट हो गया भाई, को डोमेन रिपीट हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर देखिए डोमेन सब अलग अलग थे, को डोमेन रिपीट हो गए थे तो ये फलन था, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डोमेन नहीं रिपीट होना चाहिए। यहां पर डोमेन रिपीट हो जाएगा, इसका मतलब ये फलन ही नहीं रहेगा, अर्थात हम कह सकते हैं इस फलन का अस्तित्व ही नहीं होगा, मतलब इस फलन के व्युत्क्रम का अस्तित्व ही यहाँ पर नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर सी आप लोग देख चुके हैं, ठीक है, सॉरी सी नहीं, ये क्या था, इलेवन नंबर क्वेश्चन था, आप लोग समझ चुके हैं, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था और बहुत ही अच्छे से समझ में भी आया होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हम ट्वेल्व देखते हैं, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखने में बड़ा लगता है लेकिन लगाने में सब कुछ इजी होता है। ध्यान से देखिए, ए स्टार बी इक्वल दिया गया है A minus B mod, okay, एक बाइनरी दिया है, binary A star B equal दिया है A minus B, okay mod में आगे, तथा ए ए बाइनरी बी, यहां पर बाइनरी ओ दिया गया, यहां पर स्टार बाइनरी है, यहां पर ओ बाइनरी है, ठीक है, बराबर दिया गया है A, A binary O equal दिया है A, for A for all A comma B belongs to R, इससे कोई रिलेशन नहीं, हम ध्यान नहीं देते हैं। द्वारा परिभाषित द्विआधारी संक्रिया R to R cross to R, मतलब जो स्टार है वो क्या है, R star R to R है, और ये वाली भी R star R to R ही है जो ओ संक्रिया है, ठीक है, ओ भी है ऐसे ही R star cross R to R ही है, कोई दिक्कत नहीं, मतलब दोनों रियल नंबर्स में ही है। पर विचार कीजिए, सिद्ध कीजिए स्टार क्रम विनिमेय है परंतु साहचर्य नहीं। एक एक टॉपिक चेक करते हैं, ठीक है। पहले हमें सिद्ध करना है कि स्टार संक्रिया क्रम विनिमेय है, क्रम विनिमेय है, साहचर्य नहीं, साहचर्य नहीं, ठीक है। ये हमको सिद्ध करना है कि क्रम विनिमेय है और साहचर्य नहीं है। चलो स्टार को हम चेक करते हैं कि क्रम विनिमेय है और साहचर्य नहीं। साहचर्य क्या होता है, क्रम विनिमय क्या होता है? मैंने बताया था क्रम विनिमय तभी होता है जब ए स्टार बी इक्वल होना चाहिए बी स्टार ए के। अगर A star B B star A, हम बता देते हैं यहाँ पर ए स्टार बी बराबर हो बी स्टार ए के, तो ए बाइनरी बी और बी बाइनरी ए बराबर होता है, तो हम कहते हैं बस क्रम विनिमय होता है। और साहचर्य कब होता है? तो साहचर्य के लिए कंडीशन होती है A star B star C equal होना चाहिए A star within bracket B star C. Okay, ये अगर दोनों इक्वल होते हैं तो वह साहचर्य होता है। चलो हम सबसे पहले इसको देखते हैं कि यह क्रम विनिमय है और साहचर्य नहीं है। ये हमें सिद्ध करना है ना, क्रम विनिमय है साहचर्य नहीं है। कौन सी स्टार संक्रिया, इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं। तो ध्यान से देखिएगा, ए स्टार बी इक्वल क्या है, A minus B. Okay, again अब बी स्टार ए देखिए, क्या ये दोनों बराबर होंगे? बी स्टार ए इक्वल क्या होगा, बी माइनस ए। अब देखिए A star B B star A क्या बराबर हैं? ए माइनस बी और बी माइनस ए बराबर होते हैं? हाँ डेफिनेटली बराबर होंगे। अगर मॉड नहीं होता तो बराबर नहीं होते। जैसे हमने ए मान लिया, ए मान लिया तीन या पाँच और बी मान लिया तीन, तो पाँच माइनस तीन, पाँच माइनस तीन क्या हो जाएगा, दो, दो का मॉड बाहर निकल आया दो। इसी प्रकार यहाँ पर अगर हम बात करें तो तीन माइनस पाँच करना पड़ेगा और तीन माइनस पाँच का मतलब क्या हो जाएगा, माइनस दो। माइनस दो का जब मॉड बाहर निकलेगा तो दो ही आ जाएगा। मतलब कहने का ये है ए स्टार बी और बी स्टार ए बराबर ही आने वाले हैं क्योंकि मॉड के भीतर है, ठीक है। तो लिख देंगे ए स्टार बी इक्वल है बी स्टार ए के, अतः अतः यह क्रम विनिमेय है, ठीक है। तो यह स्टार संक्रिया क्रम विनिमेय है। अब यह संक्रिया अगर क्रम विनिमेय है तो अब हमें यह भी सिद्ध करना है कि साहचर्य नहीं है। चेक करते हैं जरा यह साहचर्य है या नहीं है। तो साहचर्य के लिए कैसे चेक करते हैं, साहचर्य, साहचर्य के लिए, ठीक है। साहचर्य की कंडीशन क्या है, तो हमने बताया है ना साहचर्य की कंडीशन क्या है, A star B within bracket था और star C equal A star within bracket B star B star C. Okay, चलो देखते हैं। सबसे पहले L H S R H S दोनों लेकर के चलते हैं, क्या दोनों बराबर आने वाले हैं। ध्यान से देखिएगा, मैं इधर करके दिखा रहा हूं आपको और आप लोग देख लेना ध्यान से, ठीक है। हम देख रहे हैं B star A, B star A का मतलब क्या होगा, बी स्टार ए का मतलब हो जाएगा भाई A minus B, sorry A star B का मतलब हो जाएगा ए माइनस बी मॉड के भीतर, ठीक है। तो ये हो गया भाई A minus B, okay, A star B का मतलब, और स्टार सी, ये स्टार सी ऐसे रहेगा बराबर में। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए स्टार ऐसे रखेंगे, B star C, B star C, A star B मतलब ए माइनस बी है तो B star C B minus C हो जाएगा, तो ये हो जाएगा minus B minus C. Okay, अब ध्यान से देखिए, ये पूरा ए मानिए और ये बी मानिए, ये पूरा ए मानिए और ये बी मानिए, तो A star C, A star C, A star C दोबारा लगाइए, ए स्टार सी यहाँ पर दोबारा लगाइए, ए स्टार बी क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। लेकिन हमें एक ही जगह पे क्या लिखना है, तो एक ही जगह पे लिखना है मॉड ए माइनस बी, क्योंकि एक ही जगह पर ये पूरा लिखना है, और माइनस बी, बी मतलब क्या है, सी। ओके, इक्वल में यहाँ पर क्या करोगे भाई, तो यहाँ पर हम देखें जरा, तो ध्यान से देखिएगा, ए तो ए है, बी की जगह पर बी माइनस सी है, तो लिखते हैं जरा, ए की जगह पर ए माइनस बी, बी की जगह पर रखेंगे मॉड बी माइनस सी। अब ध्यान से देखिए, क्या ये दोनों वैल्यू बराबर हैं, क्या ये दोनों वैल्यू बराबर हैं? तो एक काम करिए, साथ ही में ना निकालना, हमने बराबर लिख दिया है पहले से ही, वास्तव में ये बराबर होंगी थोड़ी, ठीक है। तो यहाँ पर एल एच एस हम ये कर रहे थे, एल एच एस ये है, ठीक है, और इधर आर एच एस है, ओके। साहचर्य के लिए दोनों इक्वेशन होनी चाहिए। तो ये एल एच एस हमने निकाला, ये निकल आया, आर एच एस इधर वाला निकाला तो ये निकल के आया। अब ध्यान से देखिए, क्या ये दोनों वैल्यू बराबर हैं? अब ऐसे तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा बराबर हैं कि नहीं है, कह दें बराबर हैं कि नहीं है। चलो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं ना, एग्जाम्पल ले लेते हैं, ए को हम दो ले लें, बी को तीन ले लें और सी को पाँच ले लें, ठीक है, ले लेते हैं। ए बराबर दो, बी बराबर तीन, सी बराबर पाँच, ओके, ये हमने ले लिया, एग्जाम्पल ले लिया, ठीक है। तो जब एग्जाम्पल लेकर के देख लेते हैं, इसमें भी रख करके, इसमें भी रख करके, इसमें वैल्यू क्या आते हैं, A minus B, A minus B मतलब दो माइनस तीन माइनस सी का मतलब क्या है फाइव, ओके, इधर भी रख के देख लेते हैं, ठीक है। ए दो माइनस बी तीन माइनस पाँच, ओके, चलो हल करते हैं। दो माइनस तीन, दो माइनस तीन का मतलब होगा माइनस वन, माइनस वन जब मॉड से बाहर आएगा तो वन ही आएगा और माइनस का फाइव, ओके। यहाँ पर क्या हो जाएगा two minus three minus five, three minus five क्या हो जाएगा माइनस का टू, माइनस का टू जब मॉड से बाहर आएगा तो प्लस का ही टू बचेगा, ठीक है, और ये माइनस का बाहर वाला था ये। अब यहाँ पर one minus five, one minus five का मतलब माइनस फोर, माइनस फोर जब बाहर आएगा मॉड से तो प्लस का फोर आएगा, यहाँ पर टू माइनस टू जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये वाला वैल्यू इस वाले वैल्यू के बराबर नहीं आया, अतः यह साहचर्य नहीं है। तो हमने सिद्ध कर दिया कि क्रम विनिमेय है यह, लेकिन साहचर्य नहीं है। अतः लिख देंगे, अतः स्टार संक्रिया क्रम विनिमेय है किंतु साहचर्य नहीं है, इति सिद्धम, ठीक है। इसी प्रकार आगे, ये तो पहला पार्ट था, इसके आगे अब देखिए क्या लिखा था, आगे इसी में दिया था पुनः सिद्ध कीजिए कि A comma B comma C for R, sorry इसी में दिया था सिद्ध कीजिए कि स्टार पर साहचर्य है किंतु क्रम विनिमय है किंतु साहचर्य नहीं। आगे दिया है ओ साहचर्य है परंतु क्रम विनिमय नहीं। ये हमें सिद्ध करना है कि ये जो ये ओ वाली संक्रिया है यह साहचर्य है और क्रम विनिमय नहीं है, जस्ट अपोजिट सिद्ध करना है, ठीक है। तो हम सिद्ध करते हैं, हमने आधा पार्ट अभी कर लिया है और अगला पार्ट अभी हम करते हैं, ठीक है। इसमें क्या करना है कि हमें ये सिद्ध करना है, सेकेंड पोर्शन में सिद्ध करना है कि जो ओ संक्रिया है, ओ संक्रिया है वह क्या है कि क्रम विनिमय नहीं है, साहचर्य है किंतु क्रम विनिमय नहीं है, साहचर्य है, साहचर्य है, क्रम विनिमय, क्रम विनिमय नहीं है, ये हमें सिद्ध करना है, ठीक है। आप लोग लिख लेना यार, ठीक है। तो कैसे सिद्ध करेंगे, तो ओ के लिए हमें मालूम है इसमें ए ओ बी बराबर ए आना है, यहाँ पर जो होगा वही इसका आंसर होगा। एक ओ दो करेंगे तो एक आंसर आ जाएगा, तीन ओ फाइव करेंगे तो तीन आंसर आ जाएगा। ये वाला जो फर्स्ट वाला होगा वैल्यू वही उसका आंसर है, ठीक है। यहाँ पर ये संक्रिया कह रही है। चलो हम देखते हैं कि यह क्रम विनिमय है और साहचर्य है कि नहीं। तो क्रम विनिमय, विनिमय को सबसे पहले चेक कर लेते हैं।
ए ओ बी इक्वल क्या आया, ए। अब हम बी ओ ए निकालें, बी ओ ए इक्वल क्या आएगा, तो जो पहले होती है उस वही तो आंसर है। तो यहाँ पर पहले क्या है बी, तो इसका आंसर बी आने वाला है। मतलब ए ओ बी ए आया, B O B, B O A जो आया है बी आया है, इसका मतलब दोनों ये बराबर नहीं है। हम कह सकते हैं A O B is not equal B O A, अतः यह क्रम विनिमेय नहीं है, क्रम विनिमेय नहीं है, ठीक है। क्रम विनिमेय तो है नहीं, चलो हमें जो सिद्ध करना था क्रम विनिमेय नहीं है, ये हमने सिद्ध कर दिया। साहचर्य अभी सिद्ध करना है, तो साहचर्य के लिए चेक करते हैं। साहचर्य के लिए हमें पता है, साहचर्य के लिए, साहचर्य के लिए कंडीशन क्या होती है, तो साहचर्य के लिए कंडीशन सिर्फ यही है कि हम क्या करेंगे यहाँ पर, सबसे पहले A O B O C equal होना चाहिए, स्टार की जगह पर बस यार ओ है यहाँ पर, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, A O within bracket B O C, okay. यहाँ पर अब देखिएगा, इसको हम देखते हैं L H S R H S अलग अलग लेके, L H S, L H S इसका निकालते हैं ए ओ बी, ए ओ बी, तो ए ओ बी बच्चा क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, ए ओ बी, ए ओ बी क्या हो जाएगा, तो A O B, A O B A हो जाएगा, जो पहले आता है वही आंसर होता है, तो ए बी का ए हो गया, ए ओ बी का ए हो गया और ये सी के साथ में। अब ए ओ सी का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, क्योंकि हमने बताया ना कि ये जो शुरुआत वाला है ना वो वही रहना है, वही आंसर आना है, ठीक है। ये तो हो गया L H S. R H S देखते हैं, R H S, R H S में है A O, B O C, B O C का क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, क्योंकि जो पहले वाला होता है वही तो होता है, बी ओ सी का बी आ जाएगा, बी आ गया, ठीक है। अब ए ओ बी, ए ओ बी का क्या हो जाएगा, तो ए ओ बी का पहले वाला आ जाएगा, ए आ जाएगा। हम देख रहे हैं कि इसमें L H S R H S दोनों बराबर आ गए, मतलब साहचर्य ये ये कंडीशन बराबर आ गए हैं, अतः यह मतलब ओ संक्रिया क्या है, साहचर्य है। तो ओ संक्रिया क्रमविनिमेय नहीं है किंतु साहचर्य है, ये भी हमने सिद्ध कर दिया है, ठीक है। अब इसके आगे और क्या बताया गया है, लिखा है पुनः सिद्ध कीजिए कि A comma B comma C for all R के लिए आ, दिया है A star B O C equal, ये सिद्ध करना है, ठीक है। चलो हम तीसरा पार्ट भी इसका सिद्ध करते हैं, जो जो कहेगा भाई वो वो सिद्ध करना ही पड़ेगा हम लोगों को, हम लोग सिद्ध करते हैं। हमें क्या सिद्ध करना है आगे तीसरे पार्ट में बताया है A star B O C, okay, equal हमें सिद्ध करना है A star B O B star C, शायद यही सिद्ध करना, A star C, sorry A star C, ये हमको सिद्ध करना है। चलो हम सिद्ध करते हैं, इसका एल एच एस लेते हैं, आर एच एस लेते हैं, दोनों बराबर ले आते हैं, अगर बराबर आ गए तो इसका मतलब है हम सिद्ध कर देंगे, ठीक है। चलो हम देखते हैं, इनका मतलब तो हम समझ ही रहे हैं, ए स्टार ऐसे रखेंगे, बी ओ सी का मतलब क्या हो जाएगा बताइए जरा, बी ओ सी, ए ओ बी, ए ओ बी का मतलब ए था, मतलब पहला वाला ही आंसर आता है, तो बी ओ सी का मतलब बी आ जाएगा, पहला वाला आंसर, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा जरा, यहाँ पर A star B, A star B का मतलब क्या, ए स्टार बी का मतलब ए माइनस बी हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए माइनस बी, ओके। ये तो हमने एल एच एस कर लिया है, ठीक है। अब जरा आर एच एस को करते हैं, आर एच एस करते हैं तो ध्यान से देखिए, A star B, A star B का मतलब क्या है, ए स्टार बी का मतलब हो जाएगा ए माइनस बी, ओ लगाया, A star C, A star C का मतलब हो जाएगा ए माइनस सी, ओके। अब यहां पर ओ है तो ये ए है, ये बी है, ये ओ है, ए ओ बी, ए ओ बी का ए आंसर आया, तो ये पूरा ए जो पहले होगा वही आंसर होगा, तो A O B O sorry A minus B O A minus C, ठीक है। तो ये वाला जो पहला है वही तो आंसर होने वाला है, मतलब ए माइनस बी ही यहाँ पर आंसर होगा, ठीक है। तो ये हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ बराबर आ गया है, ठीक है, और अगर बराबर आ गया तो हमने सिद्ध कर दिया है, अतः इति सिद्धम, ठीक है। तो हमने इसको सिद्ध कर दिया है अच्छी तरीके से। आगे कुछ बताया गया है, यदि ऐसा होता है तो हम कहते हैं कि संक्रिया स्टार संक्रिया ओ पर वितरित है। मतलब अगर ये कंडीशन सही है, ये कंडीशन सही निकली ना, अगर ये कंडीशन सही निकली तो इसका मतलब क्या है, हम कह सकते हैं कि जो संक्रिया ओ है वो संक्रिया स्टार पर वितरित है, संक्रिया ओ स्टार पर वितरित है। अब बताना है यहाँ, सॉरी ये बता बताया गया संक्रिया स्टार ओ पर वितरित है, ठीक है। अब क्या ओ संक्रिया स्टार पर वितरित होती है, ओ संक्रिया भी स्टार पर वितरित होगी, ये भी हमें चेक करके दिखाना है कि ओ संक्रिया क्या स्टार पर वितरित हो जाएगी। इसका मतलब क्या है कि अगर ओ स्टार पर, ये अभी स्टार ओ पर वितरित है, ठीक है, अब देखना है कि ओ स्टार पर वितरित है तो इसका मतलब है इनको हम यहाँ पर बदल देते हैं, स्टार की जगह पर ओ करिए और ओ की जगह पर स्टार करिए। चौथा पार्ट हम इसका कर रहे हैं, ठीक है, ये ओ। अब देखिए ये भी बराबर आता है क्या, अगर ये भी बराबर आता है तो हम कह देंगे कि हाँ ओ संक्रिया भी स्टार पर वितरित होती है, ठीक है। तो चलो हम देखते हैं, इसको भी बराबर करके दिखाते हैं। ये चौथा पार्ट हम लोग कर रहे हैं, इसका बहुत पार्ट थे इसमें, ठीक है। हम देखते हैं A O B star C का मतलब क्या हो जाएगा, बी स्टार सी का मतलब हो जाएगा बी माइनस सी, ओके। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये एल एच एस चल रहा है हमारा, एल एच एस, ठीक है। अब यहाँ पर A O B, A O B minus C, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ओ का मतलब क्या है, ओ का मतलब होता है जो पहले वाला होता है वही आंसर है, तो ओ का मतलब यहाँ पर है तो पहले वाला ए है तो ए ही आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। आर एच एस निकालते हैं जरा, R H S, R H S, A O B का मतलब क्या हो जाएगा, ए ओ बी का मतलब ए है तो ये ए आ जाएगा, star A O C, A O C का मतलब क्या हो जाएगा, तो ए ओ सी का मतलब भैया ओ का मतलब है पहले वाला आंसर, तो ए आ जाएगा, ठीक है। आप ध्यान से देखिए, A star A, A star A का मतलब A star B, A minus B, तो ए स्टार ए मतलब ए माइनस ए। अब ए माइनस ए क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ये ए आया था, ये जीरो आ गया, इसका मतलब भाई ये इक्वल नहीं है, अतः इक्वल नहीं है तो हम कह सकते हैं कि दोनों बराबर नहीं है, अतः ओ संक्रिया स्टार पर वितरित नहीं है, ओ संक्रिया संक्रिया स्टार पर वितरित नहीं है, ओके, वितरित नहीं है, ये हम लोग समझ चुके हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा था, इसमें कई सारे पार्ट इसमें जोड़ दिए गए थे और कुछ भी नहीं था, बहुत ही इजी था। अगर आप लोगों ने ध्यान से समझा होगा इसे, ठीक है, तो आपको समझ में ज़रूर आया होगा। चलो हम आज की क्लास में बस इतना ही रखने वाले हैं। नेक्स्ट क्लास में जो भी क्वेश्चन शेष रह गए हैं, ठीक है, इस एक्सरसाइज के, वो हम लोग कवर करेंगे। लेकिन आज की क्लास में बस इतना ही रखने वाले हैं। और कहना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है अभी तक तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप यहाँ पर इसी तरह से पढ़ते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से, बहुत ही सरल तरीके से, यूनिक तरीके से मैथ और साथ ही साथ फिजिक्स भी बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ते हैं। तो मैं कहना चाहूँगा अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके, ठीक है। तो आज के क्लास में बस इतना ही, फिर मिलेंगे हम नई क्लास में अगले क्वेश्चन के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।